सब्सक्राइब करें एसन टेक्निकल चेनल को और प्रेस करें इस बेल आइकॉन को ताकि आपको मिल सकें वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहुत हेलो फ्रेंड्स प्रेंड्स आज का मारे वीडियो का टॉपिक है एबीबी ड्राइव से किसी भी मोटर की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए पुश बटन का कनेक्शन किस तरह किया जता है आज के सुटे में हम प्रैक्टिकली समझने वाले है युज वाली हमें यहली किसी भी ऽर स्पीड को व्हड़ी से कंट्रोल करना होती है तो इसके लिए हम प्रैक्टिकली समझने वाले है तो यदि हम हमारे जो मोटर के स्पीड को पुछ बटन से कंट्रूल करना चाहते हैं इसके लिए हमें एक आपका पुछ बटन लगाना होगा जिससे हमारी मोटर के स्पीड ज्यादा होगी और एक डाउन का पुछ बटन लगाना होगा जिससे हमारे ड्राइव के स्पीड कम हो इस तरह यदू होती है किस तरह बीटर को रिले लगाकर स्टार्ट किया जाता है और इक स्टरह रिवस्थ हॉवारट का कनेक्शन किया जाता है तेरिया भीव ड्राइव करेंगे चाहते हैं दिससे पहले हम ने जो वीडियो बनाया था वह देखिए आज के किस तरह कियाज़गा एक स्टाट स्टाप किस तरह किया जाएगा चलिए पहले ड्राइव के कंट्रोल टर्मिनल से समाज लेते हैं उसके बाद कनेक्शन को स्टाट करते हैं चुक्छिए इस मोड में हम क्या कर रहे हैं जो हमारे motor के speed उसे push button से कमी ज़ादा कर रहे है इसलिए यहाँ पर potentiometer का connection नहीं दिया गया है चलिए पहले हम connection समझ लेते हैं कहाँ पर के connection करना होगा उसके बाद कौन सा parameter set करना होगा यहाँ समझ लेते हैं तो चुकि यहाँ पर आप देख रहे हैं जो 10 नमबर का point है वो है auxiliary voltage है 24 volt जो कि drive से निकलता है हम इसका connection PNP mode में कर रहे है तो 10 नमबर का point है जहाँ पर 24 volt निकलेगा और auxiliary voltage है जो 11 number point है वो ground का point है 12 number point digital input common है और इस तरह यहाँ पर 13 to 18 6 digital input हमें दिये गये है 13 number जो use होगा उसके लिए जो use होगा वो start stop के लिए दिया गया है यहाँ से हमें एक selector switch लगा कर हमारी motor को start और stop कर सकते है जस्त हमें एक selector switch लगाना होगा यह जब on होगा तो हमारी drive start होगी जब यह off होगा तो हमारी drive stop होगी और 14 number में आप देख सकते है reverse forward यह हमारी drive के speed को हमें reverse forward करना है तो एक और selector switch हमें लगाना होगा जिससे हम हमारी drive को reverse और forward में कर सकते है इसका अलावा देखा जाए तो 15 number का जो point होगा यह होगा reference up यह में एक potentiometer हम लगाएगे तो reference up यह में इससे हमारी drive के speed है वह increase होगी यह हमारी motor जो speed है वह increase होगी और 16 number का जो point है वह है reference down that means इससे हमारी जो motor के speed है वह down होगी तो चलिए इसका connection किस तरह होगा पहले हम यह समझ लेते है usually इसमें नीचे 3 relay देगे गये है यदि हम जब हमारी drive speed हो जब start हो तो radic indication के लिए को indication लगाना चाहते है तो इस relay को use कर सकते है 19, 20, 21 यदि running का indication लगाना चाहते है तो 22, 23, 24 use कर सकते है यदि हमारे drive में कोई fault आए तो fault के लिए हम 25, 26 और 27 जो relay के point जी गए है वह use कर सकते है तो चलिए इसका connection हम step by step पहले समाझ लेते है किस तरह connection किया जाएगा तो चलिए जो इस terminal हमारे पास use होने वाले है वही terminal हमने यहाँ पे बनाए है 10 लेके 18 तर जैसे कि हमने दिखा तो जो 10 number का point है वो हमारे drive से 24 volt आ निकलेगा 24 volt सबसे पहले हमें क्या करना हो जो 11 और 12 पाइंट है ground और decom इससे हमें short करना होगा एक looping लगा कर तरह हमें 11 और 12 को short कर लेते हैं और 24 volt जो निकला है उससे सबसे पहले हमें ले जाकर देना है जो हमारी drive के start और stop जो selector switch है यह हमें start और stop के लिए use कर रहे है single way selector switch है तो start और stop के लिए selector switch है इससे ले जाना है और इससे हमें इसका जो output होगा इसके इनो का जो output होगा उससे ले जाकर हमें digital input first से connect कर देना है तो से क्या होगा हमारी drive start होगी और यह हम क्या करते है इससे देट में से यह हमेरे reverse forward भी करना है इससे हमें जो दूसरा वाला selector switch का इनो point है जो की यह हवाला है तो इससे हमें क्या करना है जो इसका इनो का जो output होगा उससे ले जाकर digital input second में देना है तो इससे क्या होगा हमारी drive को यदि हमें reverse forward करना है यदि हम इससे on करेगे तो हमारी drive reverse में जाएगी off करते की तो forward में जाएगी तो इससे हमारी motor को reverse और forward भी कर सकते है यदि हमें required हो तो चलिए अब आते हैं main point पे हमें इस जो drive के speed को आप या down करना है तो हमें क्या करना है यही जो looping आई है इससी looping को लेना है और एक push button के जो कि 15 number का point है जो कि यहाँ पे manual में हमें दिया गया था तो 15 number का point है that means reference आपके लिए जो point है reference आप में हमें देना होगा चलिए अब इसके बाद यही हम देखे हमारी drive से motor के speed को down करना है इस push button को लगा कर हमें down करना है तो down करने के लिए यहाँ से एक supply निकलेगी यहीं यह looping लेगे और इसका जो output होगा वो से हमें लगिकर जाकर दिज़े दिना है digital import 4 में तो इससे हमारे जो motor के speed अब होगी जिए एक से start अ stop एक से reverse forward एक से up और एक से down जितनी बाद हम इससे दबाएगा हमारे speed उतनी होगा तो basically इसके लिए जो parameter है जो reference mode selection का जो parameter होता है जो क्यों होता है 9902 ABB drive में होता है वहाँ पर जाकर हमें force it करना होता है तो motor potentiometer micro होता है तो 9902 में जाकर हमें force it करते हैं इस तरह का connection हम कर सकते है और इसमें potentiometer तो हमें use नहीं करना होता है अधर जो mode होते है उसको पर हमने पहले वीडियो बनाया है तो potentiometer का connection पर दिया गया होता है तो potentiometer का connection जेनरली 2, 3 और 4 point योज़ करना होता है और हर तरह के mode के लिए अलग-अलग इसके wiring दी गई होती है तो इस तरह आप किसी भी motor के speed को आप-down, reverse-forward और start-stop आसनी से कर सकते है push button और selector switch लगा कर friends, I hope आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो कैसा लगा? कमेंट समझार और बताए और वीडियो का topic से लेटेट जो भी doubts से कमेंट समझार और पूछे हम पुरी कोशिश करें उसका जवाब दे सकें, so friends आज के लिए इतना ही thanks friends